अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to the biology MCQ series. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Crossing Over के टॉपिक से जो डिफरेंट हमारे पास MCQs हैं, वन बाय वन उनको देखेंगे, राइट ऑप्शन आपको बताएंगे और जो ऑप्शन इनकरेक्ट होगा वो भी देखेंगे कि वो इनकरेक्ट क्यों है। चलिए शुरू करते हैं जी। सबसे पहले हमारे पास MCQs नंबर वन है, what is crossing over. Crossing over क्या है, बेसिकली डेफिनेशन पूछी है Crossing Over की। Random assortment of genes during meiosis, the exchange of segment between sister chromatids of a homologous chromosome, the exchange of segments between non-sister chromatids of homologous chromosome, the separation of homologous chromosome during meiosis. तो हमारे पास जो एक्सचेंज होती है सेगमेंट्स की बिटवीन नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स जो होती है Crossing Over में, चार्ली ऑप्शन यहाँ पर जो है वो हमारे पास जो है राइट है। सिस्टर क्रोमेटिड्स जो होते हैं वो एक दूसरे के साथ पेयर अप होते हैं और वो एक्सचेंज नहीं होते, वो अपने सेगमेंट एक्सचेंज नहीं करते, जबकि जो नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स होते हैं एक ही होमोलोगस क्रोमोसोम पर पाए जाते हैं, वो अपने सेगमेंट चेंज करते हैं, एक्सचेंज करते हैं Crossing Over में। नेक्स्ट है हमारे पास MCQs number two, how does the distance between two gene loci on a chromosome affect their likelihood of being separated by crossing over. यानी हमारे पास जो है डिस्टेंस जो होता है जीन लोकाई में क्रोमोसोम पर, वो कैसे अफेक्ट करता है कि उनमें जो है वो Crossing Over होगी या नहीं होगी। तो the closer the loci greater the chance of separation, the closer apart the loci, the farther apart the loci the lesser are the chances of separation, the farther apart the loci the greater are the chances of separation. Distance does not affect the likelihood of separation. तो डिस्टेंस जो होता है वो हमारे पास जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है सेपरेशन के चांसेस के, यानी जितना हमारे पास जो है डिस्टेंस होगा, जितने ज़्यादा दूर वो लोकाई होंगे उतना ही ग्रेटर चांस होंगे सेपरेशन के। तो चार्ली ऑप्शन यहाँ पर जो है राइट होगा। जितने क्लोज जो है लोकाई होंगे उतने ही स्ट्रांगली जो है वो एक दूसरे के साथ हेल्ड होंगे और उनके एक्सचेंज होने के, सेपरेशन होने के उनके चांसेस बहुत कम होंगे। नेक्स्ट है हमारे पास MCQs number three, at which stage of the meiosis does crossing over occur. कौन सी स्टेज पर मियोसिस की Crossing Over होती है? Prophase one, metaphase one, anaphase one, telophase. तो यहाँ पर हमारे पास जो है प्रोफेज वन में जो है वो हमारे पास Crossing Over का प्रोसेस जो है वो होता है। नेक्स्ट है हमारे पास MCQs number four, what are chiasmata. Chiasmata क्या है? The point where sister chromatids connect, the point where non sister chromatids of homologous chromosome exchange segment, the points where homologous chromosome separate, the centromere of the chromosome. तो ऐसा पॉइंट जहाँ पर नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स जो होते हैं होमोलोगस पे क्रोमोसोम के अपने सेगमेंट्स एक्सचेंज करते हैं उसको जो है वो कियाज्मेटा कहा जाता है। तो बीटा ऑप्शन यहाँ पर जो है वो हमारे पास जो है राइट होगा। नेक्स्ट है हमारे पास MCQs number five, What is the outcome if crossing over does not occur between the linked gene? Crossing over अगर हमारे पास जो है लिंक्ड जीन के दरमियान जो है वो ना हो तो क्या आउटकम होगा? Only recombinant type of gametes are formed, only parental type of gametes are formed, both parental and recombinant types of gametes are formed, no gametes are formed. तो हमारे पास जो है अगर Crossing Over नहीं होगी तो वेरिएशन भी जो है वो नहीं होगी। तो इस सिलसिले में हमारे पास जो है सिर्फ और सिर्फ पेरेंटल टाइप के गमीट्स ही जो है वो बनेंगे। तो बीटा ऑप्शन MCQs नंबर फाइव का यहाँ पर जो है राइट होगा। नेक्स्ट है हमारे पास MCQs नंबर सिक्स है, how many types of gametes are formed if crossing over occur between two link gene. अगर दो लिंक जीन जो होते हैं हमारे पास उनमें जो है वो Crossing Over होगी तो हमारे पास जो है कितनी टाइप के गमीट्स बनेंगे। हमारे पास जो है एक जो पेरेंट ये है और दूसरा पेरेंट सपोज कर लें स्मॉल ए बी का है, तो इनमें अगर जो है वो हमारे पास Crossing Over होगी तो ये पेरेंटल टाइप के दोनों जो हमारे पास गमीट्स हैं ये तो बने ही गए बनेंगे। इसके अलावा हमारे पास जो है दो हमारे पास जो है जी रिकम्बिनेंट टाइप के जो है वो हमारे पास बनेंगे ये गमीट्स, और ये हमारे पास जो है ए कैपिटल बी स्मॉल और ए स्मॉल बी कैपिटल, तो इनको हम जो है रिकम्बिनेंट टाइप कहेंगे। तो इस तरह जो है टोटल हमारे पास जो है फोर टाइप्स के गमीट्स जो हैं वो बनेंगे अगर हमारे पास जो है Crossing Over होगी दो लिंक जीन में। नेक्स्ट है हमारे पास MCQs नंबर सेवन है, what is the recombinant frequency. Recombinant frequency क्या है? The number of crossover events that occur during meiosis, the proportion of the recombinant type between two genes are as compared to the total of all combinations, the total number of offspring, uh, produced in a genetic cross, the ratio of the parental type to the recombinant type. तो रिकम्बिनेंट फ्रीक्वेंसी का जो हमारे पास फार्मूला होता है वो है जी, रिकम्बिनेंट फ्रीक्वेंसी का जो हमारे पास जो है फार्मूला है वो हमारे पास होता है is equal to total number of हमारे पास जो रिकम्बिनेंट टाइप्स होती हैं, रिकम्बिनेंट टाइप्स होती हैं और ओवर टोटल ऑफस्प्रिंग जितने होते हैं उसमें जो है वो हमारे पास पेरेंटल भी आ जाएंगे और रिकम्बिनेंट टाइप के भी आ जाएंगे और इनको हम जो है वो मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड के साथ, तो ये रिकम्बिनेंट फ्रीक्वेंसी आ जाएगी। नेक्स्ट है हमारे पास MCQ, तो MCQs नंबर सेवन जो है इसका फिर हमारे पास जो है बीटा ऑप्शन जो है राइट बनेगा। The proportion of the recombinant types between two pairs as compare to the sum of all combinations, तो बीटा ऑप्शन यहाँ पर जो है MCQs नंबर सेवन का ये हमारे पास जो है राइट होगा। नेक्स्ट है हमारे पास MCQs number eight, how can recombinant frequencies be used in genetics. Recombinant frequency को कैसे हम जो है वो जेनेटिक्स में यूज़ कर सकते हैं? To determine the exact DNA sequence of gene, to map the position of gene on a chromosome, to identify the phenotypic traits of an organism, to clone genes in a laboratory. तो अगर हमारे पास जो है रिकम्बिनेंट फ्रीक्वेंसी हमारे पास हो तो उसकी मदद से जो है हम पोजीशन ऑफ जीन को जो है वो मैप कर सकते हैं और ये भी देख सकते हैं कि कितने दूर जो है वो दो जीन्स आपस में जो है वो पाए जा सकते हैं। तो बीटा ऑप्शन यहाँ पर जो है वो हमारे पास MCQs नंबर 8 का राइट होगा। नेक्स्ट है हमारे पास MCQs number 9, if two linked genes have a 20% recombinant frequency, how far apart they are on the chromosome? 2 units, 20 unit, 200 units, 0.2 units. तो हमारे पास जो 1% जो है रिकम्बिनेंट फ्रीक्वेंसी होती है वो हमारे पास जो है, हमारे पास जो है जी डिनोट करती है 1 यूनिट को फार अपार्ट, 1 यूनिट डिस्टेंस को जो है वो हमारे पास जो है वन री वन परसेंट रिकम्बिनेंट फ्रीक्वेंसी जो है वो डोनेट करती है। तो यहाँ पर 20% जो है रिकम्बिनेंट फ्रीक्वेंसी दी गई है, तो 20 यूनिट जो है वो हमारे पास जो है फार अपार्ट होंगे क्रोमोसोम पर जो हमारे पास जो है दो लिंक जीन्स होंगे। तो बीटा ऑप्शन यहाँ पर जो है राइट होगा। नेक्स्ट है हमारे पास MCQs नंबर 10 है, what effect does crossing over have on genetic variation? Genetic variation पर Crossing Over का इफेक्ट क्या है? It reduces genetic variation among offspring, it has no effect on genetic variation, it increases genetic variation among offsprings, it eliminates genetic variation. तो जितनी हमारे पास जो है Crossing Over होगी उतनी ही रिकम्बिनेंट फ्रीक्वेंसीज बनेंगी और उतने ही हमारे पास जो है वेरिएशन के साथ जो है नए ट्रेट सामने आएंगे। तो ये हमारे पास जो है जेनेटिक वेरिएशन को इंक्रीज करती है। चार्ली ऑप्शन यहाँ पर जो है राइट होगा। नेक्स्ट है हमारे पास MCQs नंबर 11 है, what is the genetic variation important, why is genetic variation important for evolution? Genetic variation evolution के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? It provides raw material for evolution by enabling adapting to the changing environment. It maintains the stability of organism's trait over generation. It reduces the likelihood of mutation in the offsprings. It ensures that all offsprings are genetically identical to the parents. तो हमारे पास जो है जितने भी हमारे पास जो है लास्ट वाले तीनों जो ऑप्शन है ये हमारे पास जो है उस सूरत में जब हमारे पास जेनेटिक वेरिएशन ना हो, लेकिन अगर जेनेटिक वेरिएशन होगी तो वो हमारे पास जो है रॉ मटेरियल प्रोवाइड करेगी एवोल्यूशन के लिए और अडेप्टेशंस लाएगी ताकि जो हमारे पास जो है चेंजिंग इन्वायरमेंट हो उसके साथ जो है ऑर्गेनिज्म जो है अडेप्ट हो सके। तो अल्फा ऑप्शन यहाँ पर जो है राइट है। नेक्स्ट है हमारे पास MCQs नंबर 12 है, एक न्यूमेरिकल है। In a genetic frequency the following offspring numbers are observed. Parental type है A B O capital over A B small जो है ये हमारे पास जो है 170 है, दूसरी पेरेंटल टाइप 150 है, रिकम्बिनेंट टाइप एक 35 और दूसरी 45 है। तो इस तरह जो है हमने टोटल जो है उसने पूछा गया हमसे रिकम्बिनेंट फ्रीक्वेंसी जो है टू जीन पेयर्स में हमने जो है वो कैलकुलेट करनी है। तो हमारे पास जो हमने ऊपर रिकम्बिनेंट फ्रीक्वेंसी का फार्मूला देखा था वो हम यहाँ पर जो है दोबारा पुट कर लेंगे। रिकम्बिनेंट फ्रीक्वेंसी यहाँ पर अगर हम देखें तो वो हमारे पास जो थी recombinant frequency is equal to Total number of recombinant organisms, recombinant types के जो हमारे पास जो है ऑर्गेनिजम्स हैं, recombinant types over all offsprings, all offsprings, और उसको हमने जो है वो मल्टीप्लाई करना है यहाँ पर जो है हंड्रेड के साथ। तो यहाँ पर हमारे पास जो है रिकम्बिनेंट टाइप्स जो थी ये हमारे पास जो है एटी हैं और टोटल जो हैं वो अगर हम इनको जमा करेंगे one seventy, one fifty, thirty five और फोर्टी फाइव को, तो टोटल ये हमारे पास जो है चार सौ के करीब बनेंगे। तो यहाँ पर रिकम्बिनेंट टाइप जो है एटी हैं, टोटल हमारे पास जो है फोर हंड्रेड है, इसको हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ये टू ज़ीरो इस टू ज़ीरो के साथ कट जाएगा, एटी को फोर पे डिवाइड करेंगे तो ये हमारे पास जो है ट्वेंटी परसेंट जो है रिकम्बिनेंट फ्रीक्वेंसी आएगी। तो चार्ली ऑप्शन यहाँ पर जो है वो हमारे पास जो है राइट होगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे पास जो है तमाम तरह MCQs हैं वो कंप्लीट होते हैं Crossing Over के। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।